हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं hydra tool के बारे में। सो, ये टूल क्या करता है, ये बेसिकली हम इसको ब्रूट फोर्सिंग के लिए यूज़ करते हैं, चाहे वो नेटवर्क सर्विस हो आपकी या फिर वो वेब सर्विस हो। एग्जाम्पल के लिए एस एम टी पी के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, एफ टी पी के लिए, माई एस क्यू एल के लिए, एस एस एच के लिए, या फिर आपके लॉगिन पेजेस हो गए उनकी भी ब्रूट फोर्सिंग के लिए हम इसी को यूज़ करते हैं। अगर हम इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो ये कुछ मेजर चीज़ें सपोर्ट करता है, जैसे कि I P V six हो गया आपका, या प्रॉक्सी सपोर्ट हो गया, इसका जी you I version भी आता है। ये अप्रॉक्स 51 प्रोटोकॉल्स को सपोर्ट करता है जिसको आप ब्रूट फोर्स कर सकते हैं। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। देखेंगे hydra के टाइप्स क्या क्या हैं, hydra का स्टाइल कैसा है। इसमें मेजरली दो स्टाइल्स होते हैं हमारे पास। सिंटेक्स को ब्रेक डाउन करेंगे, ऑप्शंस कौन कौन से होते हैं, फिर हम लास्ट में एस एस एच को ब्रूट फोर्स करके देखेंगे, माई एस क्यू एल को ब्रूट फोर्स करेंगे, एफ टी पी को ब्रूट फोर्स करेंगे, लॉगिन पेज को ब्रूट फोर्स करेंगे, फिर लास्ट में कुछ की पॉइंट्स को देखेंगे। तो अगर हम इसके टाइप्स के बारे में बात करें तो मेजरली दो तरीके के होते हैं, एक सी एल I based होता है, एक जी you I based होता है। सी एल I मतलब जो हम टर्मिनल पे यूज़ करते हैं, और जी you I based जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, ये हमारा कमांड लाइन वाला hydra है। ये जो हमारा hydra है ये जी you I based है। अब यहाँ पे जो सारी चीज़ें आप कमांड लाइन के थ्रू कर सकते हैं वो सारी चीज़ें आप जी यू आई के थ्रू कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, target, target list, port, protocol, password, सारी चीज़ें आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं hydra के स्टाइल के बारे में। तो अगर आप इसको देखेंगे तो आप इसमें देखेंगे कि बस हमारा लिखने का जो तरीका है उसमें थोड़ा सा चेंज है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। hydra और कमांड लाइन ऑप्शन हम यहीं पर ही देंगे। उसके बाद पहले हम चीज़ों को ब्रेक करके लिखते थे, टारगेट अलग, फिर प्रोटोकॉल अलग, फिर मॉड्यूल ऑप्शन अलग, फिर पोर्ट नंबर अलग अगर दूसरा पोर्ट है तो। बट यहाँ पे हम क्या करें, सारी चीज़ों को इकट्ठे लिख रहे हैं एज अ यूआरएल अगर हम कोई चीज़ लिखते हैं तो बस एक यही डिफरेंस होता है। तो मैं बोलूंगा कि आपको दोनों ही स्टाइल आने चाहिए, नया भी आना चाहिए, पुराना भी आना चाहिए, क्योंकि कई जगह आप नया स्टाइल यूज होते हुए देखेंगे, कई जगह पुराना स्टाइल यूज होते हुए देखेंगे। तो अगर हम इसका सिंटेक्स ब्रेक डाउन करें तो सिंटेक्स हमारा कुछ ऐसा होता है। यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले हम hydra को कॉल करते हैं, उसके बाद हम ये बताते हैं कि हम किस सर्विस पे ब्रूट फोर्स करने वाले हैं, जो कि हमारे केस में एफटीपी है। उसके बाद उसका आईपी एड्रेस क्या है और वो किस पोर्ट पे चल रही है। अब बाय डिफॉल्ट एफटीपी सर्विस जो होती है हमारी वो 21 पे चलती है। अगर आप कुछ भी नहीं बताएंगे तो वो बाय डिफॉल्ट 21 पे चलेगा, बट जैसे कि मैंने यहाँ पे स्पेसिफाई किया है तो इसका मतलब जो हमारी एफटीपी सर्विस है वो ट्रिपल टू वन पोर्ट पे चल रही है। उसके बाद हमने डैश एल से यहाँ पे बताया ये हमारा यूजर है और डैश कैपिटल पी पासवर्ड की लिस्ट। तो अगर यही चीज़ देखें, ये अभी जो हमने देखा ये हमारा नया स्टाइल था जो अभी हमने समझा, ये हमारा पुराना स्टाइल है। चीज़ें अभी भी वही सेम है, वही सर्विस है, वही हमारा पोर्ट है और वही हमारा आईपी एड्रेस है। बट डिफरेंस क्या है हमारा यहाँ पे, हमने उसको चंक्स में डिवाइड कर दिया है। यहाँ पे हमने उसको एज अ यूआरएल लिख दिया है, बस यही न्यू स्टाइल और ओल्ड स्टाइल में डिफरेंस है, बाकी सारी चीजें सेम है। तो जब आप hydra से ब्रूट फोर्स करने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, जिसमें से सबसे पहले होगा आपका टारगेट। अब आपको सबसे पहले टारगेट चूज करना है, वो आपका सिंगल टारगेट भी हो सकता है, सिंगल आईपी एड्रेस भी हो सकता है, या फिर एक नेटवर्क रेंज भी हो सकता है जिसको हम सबनेट भी बोलते हैं, या फिर आपका लिस्ट ऑफ होस्ट भी हो सकता है। इसके बारे में एक एक करके बात करते हैं। अगर आपका सिंगल आईपी एड्रेस है तो नॉर्मली आप उसको ऐसे दे सकते हैं। अगर आपका सबनेट है तो आप उसको सबनेटिंग की फॉर्म में देंगे, जो कि हमारी सी I D R होती है। अगर हम लिस्ट के बारे में बात करें तो हमारे पास दो केसेस होते हैं। एक केस तो ये होता है कि सारे आईपी एड्रेस पे जो सर्विस चल रही है वो सेम ही पोर्ट पे चल रही है। उस केस में क्या होगा कि आप इसको ऐसे यूज करेंगे।
अब कई बार ये हो सकता है कि हर सिस्टम पे वो सर्विस जो है हमारी एफटीपी की वो डिफरेंट पोर्ट्स पे चल रही हो। फॉर एग्जांपल यहाँ टू टू वन पे चल रही है, यहाँ ट्रिपल टू वन पे चल रही है, यहाँ पे अलग चल रही है, यहाँ पे ट्रिपल टू पे चल रही है। तो जो आप टीएक्सटी फाइल बनाएंगे देने के लिए उसको, तो वहाँ पे आप उसके साथ में पोर्ट नंबर भी डाल सकते हैं। अब आपने टारगेट चूज कर लिया, अब आप सेकंड प्रोटोकॉल चूज करेंगे कि आपको सर्विस कौन सी ब्रूट फोर्स करनी है, एफटीपी करनी है, माई एसक्यूएल करना है, एसएसएच करना है आपको, या फिर लॉगिन फॉर्म है कोई उसको ब्रूट फोर्स करना है। उसके बाद आप डेस्टिनेशन पोर्ट को सर्च करेंगे, मतलब अगर वो सर्विस तो चल रही है आपकी एफटीपी, बट वो एफटीपी सर्विस डिफॉल्ट पोर्ट पे चल रही है, दूसरे पोर्ट पे चल रही है, आपको वो ढूंढना है, तो उसके लिए आप एनमैप भी यूज कर सकते हैं। अब एक मेजर चीज़ होती है hydra में जो कि होते हैं हमारे मॉड्यूल ऑप्शंस। मॉड्यूल ऑप्शंस में क्या होता है, इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप एक लॉगिन फॉर्म पे ब्रूट फोर्स करने के लिए गए, अब वहाँ पे ना कुछ हेडर्स हैं, यूजर डिफाइंड हेडर्स, जो वेबसाइट जो खुद क्रिएट कर रही है। तो अगर आप नॉर्मल hydra से ब्रूट फोर्स करेंगे तो hydra तो वो हेडर्स जो है वो क्रिएट तो नहीं कर रहा है, तो आपको hydra को बताना पड़ेगा कि ये हेडर्स हैं, इनको ऐड करना है अपने ब्रूट फोर्स में। या दूसरा केस आपका हो सकता है कि आपका जो रिस्पॉन्स आ रहा है, अगर आपको उसमें कोई स्पेसिफिक वर्ड को सर्च करना है तो उसके लिए भी आप मॉड्यूल्स को यूज करेंगे। तो हमारे पास हर सर्विस के लिए तो नहीं, बट कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज के लिए कुछ मॉड्यूल ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि आप यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऑप्शंस के बारे में। ये जो ऑप्शंस है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आप hydra यूज़ करेंगे तो ये ऑप्शंस आप बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ करेंगे। तो एक एक करके इसको देखते हैं। ये डैश स्मॉल एल है, इसका मतलब सिंगल यूजर नेम। अगर आपको पता है कि आप जो अकाउंट ब्रूट फोर्स कर रहे हैं वो एडमिन का ही है, तो आप वहाँ पे डैश एल देके एडमिन ही देंगे वहाँ पे। बट अगर आपको ये भी नहीं पता कि वहाँ पे जो यूजर है वो है कौन सा, तो उसके लिए आप कैपिटल एल देंगे, जिसका मतलब होगा कि आप वहाँ पे वर्ड लिस्ट स्पेसिफाई करने वाले हैं। सेम केस डैश पी के साथ है, यहाँ पे स्मॉल पी है, इसका मतलब आप सिंगल पासवर्ड दे रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा कैपिटल पी। कैपिटल पी में क्या होता है कि आप वर्ड लिस्ट देते हैं, मतलब उसके बाद डैश we का मतलब क्या होता है कि hydra जो भी ब्रूट फोर्स कर रहा है, हम उसको वी कैपिटल वी देने के बाद हम उसको बोलेंगे आप हमें स्क्रीन पे दिखाओ, स्टैंडर्ड जो आउटपुट हमारी स्क्रीन है उस पर दिखाओ कि क्या आप ब्रूट फोर्स कर रहे हो, क्या यूजर नेम और पासवर्ड यूज कर रहे हो। स्मॉल टी जो हमारा टास्क के लिए स्टैंड होता है। अब कई बार क्या होता है कि आप किसी सर्विस पे ब्रूट फोर्स कर रहे हो तो आप उसमें पैरेलली कनेक्शन बना सकते हो, मतलब आप एक ही सेकंड में चार उसको कनेक्शन भेज सकते हो डिफरेंट यूजर नेम और डिफरेंट पासवर्ड्स के लिए। उसके लिए हम स्मॉल टी यूज करते हैं। फिर कई बार क्या होगा कि आपने जो ब्रूट फोर्स किया उसका जो आउटपुट है आप वो सेव करना चाहोगे एक फाइल में, तो उसके लिए हमारे पास स्मॉल ओ होता है। फिर हमने जैसा अभी पीछे पढ़ा, हमारे पास मॉड्यूल ऑप्शंस को यूज़ करने के लिए हम डैश एम को यूज़ करते हैं, जो कि हमारा स्मॉल एम होता है। अब ये मॉड्यूल का सिंटेक्स है, एक बार ये देख लेते हैं। यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे, हमारा जो आई मैप होता है उसके कुछ लॉगिन ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म होता है। अब वो प्लेन भी सपोर्ट करता है, अब वो शार्क भी सपोर्ट करता है, वो डाइजेस्ट भी सपोर्ट करता है, वो एन टी एल एम भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे हमने बोल रहे हैं hydra और डैश एल का मतलब है हमारा जो यूजर है वो टेस्ट है और उसका जो पासवर्ड है वो भी टेस्ट है। और यहाँ पे हम उसको ये बता रहे हैं हमारा मॉड्यूल ऑप्शन क्या है, ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म क्या है, क्योंकि वो जो आई मैप सर्विस है वो ऑथेंटिकेट भी करती है, तो वो किस तरीके से कर रही है, प्लेन से, तो हम उसको बता रहे हैं यहाँ पे। और जो फिर आईपी एड्रेस हमने वो दिया हुआ है। तो ये तीनों तरीके ही सेम है। ये ऊपर के जो दो तरीके हमारे, ये ओल्ड स्टाइल है और जो नीचे वाला है हमारा न्यू स्टाइल है, बस लिखने का तरीका अलग है, आप देखें यहाँ पे। तो अब स्टार्ट करते हैं एस एस एच से।
जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैं एस एस एच जो हमारी सर्विस है मैं उसको ब्रूट फोर्स कर रहा हूँ और उसके बाद मैंने I P address दिया हुआ है और उसके बाद मैं ये बता रहा हूँ कि वो जो एस एस एच सर्विस है वो किस पोर्ट पे चल रही है। मेरे केस में इस पोर्ट नंबर पे चल रही है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डैश कैपिटल एल दिया है, इसका मतलब मुझे यूज़र नेम नहीं पता है, तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये वर्ड लिस्ट दे रहा हूँ कैपिटल एल। उसके बाद मैंने बोला है कि मैं पासवर्ड भी मुझे नहीं पता है, जिसके लिए मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक टी एक्स टी फाइल दे रहा हूँ और कैपिटल पी से डिनोट किया है मैंने इसको यहाँ पर। और लास्ट में डैश कैपिटल वी का मतलब क्या होता है कि जो भी आप ब्रूट फोर्स कर रहे हो उसको आप बताना कि आप कौन सा यूज़र नेम और कौन सा पासवर्ड यूज़ कर रहे हो। अब आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर उसने जो हमारा पासवर्ड है वो फाइंड कर लिया, ये जो हाईलाइटेड एरिया में आ रहा है। बट उसके बाद आप नोटिस करेंगे अभी भी ब्रूट फोर्स करना रुका नहीं है, मैंने जानबूझ के इसको अभी यहाँ पर रोका है। तो इसके लिए क्या हमारे पास तरीका होता है कि हम यहाँ पर इसको ये भी बता सकते हैं कि जैसे ही आपको पहला यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाए जो करेक्ट है, उसके बाद आपको वहीं पर रुक जाना है। तो, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, स्मॉल एफ। जैसा कि आप देख सकते हैं इस बार जैसे ही उसको यूज़र नेम और पासवर्ड मिला वो खुद ही रुक गया है, और वो इसीलिए रुका है क्योंकि ऊपर हमने उसको डैश एफ दिया हुआ था, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब कई बार क्या होगा कि अगर आप किसी सर्विस को ब्रूट फोर्स करेंगे तो वहाँ पे फायरवॉल भी हो सकती है। hydra क्या करता है, by default 16 users name and passwords को इकट्ठे भेजता है ब्रूट फोर्स करने के लिए। तो आपको क्या करना है कि वो जो काउंट होता है उसको कम करना है, क्योंकि कई बार क्या होता है अगर फायरवॉल डिटेक्ट कर लेती है तो वो आपको ब्लॉक भी कर सकती है जो आपका आईपी एड्रेस होता है। तो उसके लिए हमारे पास एक मैकेनिज्म होता है। अब उसको बताने का तरीका क्या होता है कि हम डैश टी को यूज़ करें और उसको बताएं कि एक बार में कितने कनेक्शंस को यूज़ करना है। जैसे यहाँ पे मैं टू टाइप कर रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है कि वो एक बार में दो ही कनेक्शंस की रिक्वेस्ट भेजेगा, उसके बाद फिर दो भेजेगा, फिर दो भेजेगा, ऐसा होगा। बट अगर आप ये नहीं देंगे तो क्या करेगा, सोलह भेजेगा, फिर सोलह भेजेगा, फिर सोलह भेजेगा, फिर सोलह भेजेगा। तो अगर वहाँ पे फायरवॉल हुई तो वो आपको ब्लॉक कर सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप फोर से आगे ना जाएँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं अब ये दो दो करके भेज रहा है और थोड़ा सा टाइम रुक रहा है, फिर दो भेज रहा है। इससे क्या होगा कि आप फायरवॉल को भी बाईपास कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि hydra जो है काफ़ी पावरफुल टूल है और ये हैकर्स की चॉइस भी है। इसको टी एच सी भी बोलते हैं, टी एच सी hydra, इसीलिए। और hydra का एक फीचर तो ये भी है कि आप इससे क्या कर सकते हैं, आप प्रॉक्सी के थ्रू भी ब्रूट फोर्सिंग कर सकते हैं। उसके लिए तो हमें एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए होगी जिसके बारे में हम एक दिन ज़रूर बात करेंगे कि हम hydra को यूज़ करके प्रॉक्सी के थ्रू ब्रूट फोर्सिंग कैसे कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कितना धीरे धीरे कर रहा है ये। तो अब हम इसका पासवर्ड तो ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो मैं क्या करता हूँ उसको यूज़ करके एस एस एच लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ, इसको स्टॉप करके।
जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे सक्सेसफुली जो है लॉगिन हो चुका हूँ। नेक्स्ट बात करते हैं हम माई को ब्रूट फोर्स करने की। अब आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मैं माई जो हमारी सर्विस है उसको ब्रूट फोर्स कर रहा हूँ और मेरा जो आईपी एड्रेस है जिस पे सर्विस चल रही है वो मेरा लोकल एड्रेस है जिस पे मेरी सर्विस चल रही है। उसके बाद मुझे पता है कि जो माई सर्विस होती है उसमें एक रूट यूज़र ज़रूर होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे रूट यूज़र डाल रहा हूँ। और यहाँ पे आप देखेंगे डैश स्मॉल एल है, इसका मतलब है सिंगल यूज़र के लिए ही मैं सर्च कर रहा हूँ केवल। और यहाँ पे मैं डैश कैपिटल पी का मतलब क्या है कि मुझे पासवर्ड नहीं पता और लिस्ट ऑफ पासवर्ड जो है मैं ब्रूट फोर्स करने के लिए दे रहा हूँ। और यहाँ पे देखेंगे तो डैश ओ है, इसका मतलब क्या है कि जो भी आउटपुट आएगा आप उसको सेव कर लेना। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें जो हमारा लॉगिन आईडी है वो मिल चुका है और हमारा जो पासवर्ड है वो भी मिल चुका है। लॉगिन आईडी हमने रूट डाला था सिंगल यूज़र के लिए और हमारा जो पासवर्ड है उसने बता दिया कि रूट ही है यहाँ पर। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो उसने एक फाइल क्रिएट की है पास क्रैक जो हमने ऊपर दी थी यहाँ पर कि हमारा जो आउटपुट है वो इसमें सेव करना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर उसने जो हमारा लॉगिन यूज़र है और लॉगिन पासवर्ड जो है वो भी सेव कर दिया यहाँ पर। तो आप डैश ओ से ये भी सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट ब्रूट फोर्स करते हैं हम एफटीपी को, बट उसको समझने से पहले एक चीज़ ज़रूर समझते हैं। अब जब भी हम ब्रूट फोर्स करते हैं ना, हमारे पास hydra जो होता है वो तीन ऑप्शंस देता है। पहला ऑप्शन क्या होता है कि जो आपने लॉगिन डाला हुआ है, जो आपने यूज़र डाला हुआ है, यूज़र नेम, आप उसको एज अ पासवर्ड भी हिट कर सकते हो। दूसरा होता है एम्प्टी पासवर्ड। अब कई बार क्या होता है, कुछ सर्विसेज होती हैं जो एम्प्टी पासवर्ड रखती हैं यूज़र के लिए। तीसरा तरीका क्या होता है कि जो आपने यूज़र नेम डाला हुआ है ये उसको क्या करेगा, रिवर्स में करके और फिर उसको पासवर्ड में करेगा। जैसे आपने R double O T root किया तो टी डबल ओ आर उसको करके फिर पासवर्ड में हिट करेगा उसको। तो मैं जो यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे, मैं एन यूज़ करने वाला हूँ एफ टी पी के लिए, एम्प्टी पासवर्ड। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या किया है, मैं उसको बोल रहा हूँ कि मुझे एफटीपी सर्विस पे ब्रूट फोर्स करना है और मेरा जो आईपी एड्रेस है वो ये है और वो डिफ़ॉल्ट पोर्ट पे ही करेगा जो हमारा 21 पोर्ट होता है। उसके बाद मैंने उसको बोला कि जो हमारा यूज़र नेम है वो एनोनिमस है, क्योंकि हर एफटीपी जो होती है उसमें मोस्टली एक एनोनिमस यूज़र ज़रूर होता है। और डैश ई से मैं उसको ये बता रहा हूँ कि आप वहाँ पासवर्ड की जगह पे कुछ भी नहीं ट्राई करना, ब्लैंक पासवर्ड से हिट करना। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि हमारे पास जो लॉगिन आईडी है वो यहाँ पर हिट हो चुका है और जो हमारा ये यूज़र है ये चल रहा है।
जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो लॉगिन है वो सक्सेसफुल हो चुका है, तो इसने बिल्कुल सही बताया यहाँ पे। आप देख सकते हैं ये भी हमारा जो MySQL के लिए उसने पासवर्ड बताया रूट, वो भी हमारा सही चल रहा है। तो अब बात करते हैं कि लॉगिन पेज पे कैसे ब्रूट फोर्स करते हैं। जैसा कि आप ये देख सकते हैं ये मेरा वायरलेस जो राउटर है उसका एडमिन पेज है। तो अब हम इस पर ब्रूट फोर्स करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला काम तो ये होता है हमारा कि ये चेक करना इस फॉर्म में कि ये जो रिक्वेस्ट जा रही है वो गेट जा रही है कि पोस्ट जा रही है। तो चेक करते हैं इसको। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम हमारा जो पासवर्ड है वो यहाँ पर हमें यूआरएल में तो नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी रिक्वेस्ट है पोस्ट मेथड की रिक्वेस्ट है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं, पोस्ट फॉर्म यूज़ करने वाले हैं। अब उसके बाद हमें ये बताना पड़ता है कि हमारा जो लॉगिन पेज है वो क्या है। अब जैसे आप कई बार देखेंगे जो लॉगिन पेज होता है वो slash login dot P H P करके होगा आपका, या index dot P H P भी हो सकता है आपका। तो आपके केस में जो होगा आप वो देंगे, मेरे केस में यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ये नॉर्मल मेरा होम पेज ही ऐसा है तो मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं दूंगा। अगर आपका login dot P H P होता तो आप यहाँ पे login dot P H P देते, बट मेरा कुछ भी नहीं है तो मैं यहाँ पे ब्लैंक छोड़ूंगा। उसके बाद आपको ये बताना पड़ता है कि यूज़र नेम और पासवर्ड जो है आपका वो उस फॉर्म में वो किस वेरिएबल में जा रहा है। तो यहाँ से मैं इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट कर लेता हूँ। अब जो हमारा आईडी है वो हमारा यूज़र नेम जो वेरिएबल है इसमें जा रहा है, और हमारा जो पासवर्ड है वो हमारा पीसी पासवर्ड करके जो वेरिएबल है उसमें जा रहा है। उसके बाद हमें तीसरी चीज़ जो चाहिए होती है वो हमारा बटन चाहिए होता है, हमारे जो बटन का नेम क्या है वो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉगिन बी टी एन है हमारे केस में। तो हमें ये तीन चीज़ें चाहिए होती हैं। आपने बता दिया यूज़र नेम, अब यहाँ पे वो हमारा इस वेरिएबल में जा रहा है यूज़र नेम में, और उसकी जो वैल्यू है ये हम यहाँ पर देने वाले हैं। अब ये एरो जो आप देख रहे हैं यहाँ पे कैरेट सिंबल, इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पे वैल्यूज़ को चेंज करने वाले हैं। अब मैंने उसको ये बोल दिया यूज़र नेम जो है हमारा वो इसमें जा रहा है, पासवर्ड हमारा इस वेरिएबल में जा रहा है, और जो हमारा लॉगिन बटन है उसका नाम ये है जो बेसिकली फॉर्म को सेंड कर रहा है। तो अब हमें एक लास्ट चीज़ चाहिए होती है कि hydra को पता कैसे चले कि जो हमारा यूज़र नेम और पासवर्ड है वो सही है। तो हम उसको क्या बताएंगे? तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं गलत पासवर्ड डाल रहा हूँ तो यहाँ पर आ रहा है द यूजर नेम और the password is incorrect, please input again. तो मुझे पता है कि जब जब मैं गलत पासवर्ड डालूंगा तब तब मेरे पास ये मैसेज आता रहेगा, बट जैसे ही मैं सही पासवर्ड डाल दूंगा तो ये मैसेज नहीं आएगा मेरे पास। तो मुझे hydra को यही बताना है, जब भी आप ब्रूट फोर्स करोगे और आपको ये मैसेज मिलता है, आपको पेज पे ये कहीं पे मिलता है लिखा हुआ, तो इसका मतलब वो अनसक्सेसफुल है, और ये नहीं मिलता है तो इसका मतलब आपका जो पासवर्ड और यूजर नेम है वो बिल्कुल सही है और वही हमको चाहिए। तो मैं इसको और उठा लेता हूँ यहाँ से।
तो जैसा कि आपने यहाँ पे देखा, सबसे पहले मैंने दिया आईपी एड्रेस और उसके बाद वो फॉर्म किस टाइप का है, उसके बाद उसमें जो वैल्यूज़ हैं वो कैसे जा रही हैं, उसके बाद यहाँ पर पेज, अब मेरा तो ब्लैंक है तो यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं दिया। उसके बाद आप देखेंगे कॉलन देने के बाद मैंने यूज़र नेम दिया है यहाँ पे, फिर पासवर्ड हमारा किस वेरिएबल में जा रहा है, फिर जो हमारा लॉगिन बटन है वो। उसके बाद कॉलन देने के बाद आपको मैसेज देना पड़ता है कि आपका इनवैलिड मैसेज क्या आ रहा है। उसके बाद बस आपको ये करना होता है, आपको यूज़र नेम और पासवर्ड के लिए जो लिस्ट होती है आपको वो देनी होती है। और डैश we का मतलब यहाँ पर कि वो कौन से यूज़र नेम और पासवर्ड को जो है वो ट्राई कर रहा है, और उसके बाद जैसे ही उसको यूज़र नेम और पासवर्ड मिलता है वो वहीं पर ही रुक जाए। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो यूज़र नेम और पासवर्ड है वो दोनों ही आ चुके हैं हमारे केस में। लॉगिन हमारा एडमिन है और जो पासवर्ड है वो भी हमारा एडमिन है। तो ट्राई करते हैं इसको। तो जैसा ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा सक्सेसफुल जो लॉगिन है वो हो चुका है। सो अब बात करते हैं की पॉइंट के बारे में। अब आपको पता है जैसे कि I P V six support करता है तो बाय डिफॉल्ट hydra जो भी काम करता है वो I P V four समझ के ही काम करता है। तो अगर आप I P V six use कर रहे हैं या आप I P V six को यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बताना पड़ता है कि यहाँ पर I P V six को यूज़ करना है, जिसका मतलब होता है डैश सिक्स। तो आपको उसको बताना पड़ता है डैश सिक्स बोल के, इसका मतलब जो आप एड्रेस देने वाले हैं वो I P six होने वाला है। तो जैसा हमारी जो सर्विसेज केस में एस एम टी पी एस है और जो उसका एड्रेस है वो ये है, और एन टी एल एम, याद है आपको हमने मॉड्यूल की बात की थी, तो यहाँ पे जो ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म है हमारा वो एन टी एल एम है। और एक लास्ट की पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ब्रूट फोर्स करेंगे मल्टीपल I P addresses को, मतलब आपके मल्टीपल होस्ट होंगे, आप उनको ब्रूट फोर्स करने की कोशिश करेंगे, तो आप ओल्ड स्टाइल को यूज़ करना, न्यू स्टाइल को यूज़ मत करना उसमें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर तो बिल्कुल बनता है, और सब्सक्राइब तो मुझे पता है आप ज़रूर करने वाले हैं।